Good morning all of you, I am Ashutosh and welcome to our Ashutosh technical expert YouTube channel. आज मेरे पास आई है सैमसंग की 32 इंच एलईडी टीवी और इस एलईडी टीवी में मैंने नया पैनल इंस्टॉल किया है। लेकिन नया पैनल इंस्टॉल करने के बाद मेरे सामने जो प्रॉब्लम आ रही है वो आ रही है मैपिंग प्रॉब्लम। तो मैपिंग प्रॉब्लम और मिरर प्रॉब्लम को हम सैमसंग एलईडी टीवी में कैसे किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं, ये जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए। तो जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर सामने मैपिंग प्रॉब्लम आ रही है, लेकिन पिक्चर यहाँ पर सीधी आ रही है। पिक्चर यदि उल्टी आ रही है या फिर मैपिंग प्रॉब्लम आ रही है, उसको किस तरह ठीक करना है तो आप वीडियो को देखते रहें। तो यहाँ पर मैंने वीडियो प्ले कर दिया है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर वीडियो प्ले हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बिल्कुल यहाँ पर भरपूर मैपिंग भरी यहाँ पर नज़र आ रही है। तो इस प्रॉब्लम को किस तरीके से ठीक करेंगे, उसके लिए आपको सबसे पहले अपना रिमोट ले लेना है हाथ में। तो हाथ में रिमोट रखें और सबसे पहले उसको पावर ऑफ करें। तो यहाँ पर मैं अपनी एलईडी टीवी को पावर ऑफ करता हूँ। तो मेरे पास ये अर्थिमा का रिमोट है, यदि आपके पास इसका ओरिजिनल रिमोट है सैमसंग का, उससे भी हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर आपको चार बटन प्रेस करने हैं पावर ऑफ करके। पहला इन्फो, दूसरा मेन्यू, तीसरा म्यूट, चौथा पावर। इनको एक साथ दबाना है, इन्फो, मेन्यू, म्यूट, पावर। तो यहाँ पर ये बटन को प्रेस करके छोड़ देना है। अब इसकी यहाँ पर सर्विस सेटिंग ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मैंने यहाँ पर रिमोट का अब कोई भी बटन नहीं दबाया है। तो अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं यहाँ पर सभी फीचर यहाँ पर ओपन हो चुके हैं, यानी सर्विस सेटिंग ओपन हो चुकी है। सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर, तो इसमें जाना है। इसके बाद नीचे है एम आर टी ऑप्शन, सबसे नीचे इसमें जाना है। और सबसे जो पहला आप देख पा रहे हैं एल वी डी एस फॉर्मेट, यहाँ पर जीडा हो रहा है सिलेक्ट और नीचे फ्लिप का ऑप्शन है, तो इस पर ओके करते हैं। और यहाँ पर लेफ्ट एरो की दबाते हैं, यहाँ पर वीसा, वीसा पे कर देना है। और आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैपिंग प्रॉब्लम ठीक हो चुका है। तो वापस मैं बैक चलता हूँ, दोबारा मैं आपको बताता हूँ। ये यहाँ पर सबसे पहले ऑप्शन है, इसमें जाना है। इसके बाद नीचे एम आर टी ऑप्शन है, इसमें जाना है। एम आर टी ऑप्शन के बाद यहाँ पर एल वी डी एस फॉर्मेट है, ओके करना है। लेफ्ट या राइट एरो की दबाना है इस तरीके से। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जेडा सेलेक्ट हो चुका है। यहाँ पर राइट की दबा के वैसा सेलेक्ट कर लिया है। नीचे दूसरा नंबर है एच वी फ्लिप, यहाँ पर ये मिरर वाला प्रॉब्लम ठीक कर देता है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पिक्चर उल्टी हो चुकी है और इसे हम राइट एरो की दबाएंगे तो यह पिक्चर वापस से सीधी हो चुकी है। यदि आपकी कुछ इस तरीके से सेम टाइम मैपिंग प्रॉब्लम दूर नहीं हो रही है और पिक्चर जो है उल्टी या सीधी नहीं हो रही है, तो आप क्या कर सकते हैं, इसे पावर ऑफ करके दोबारा ऑन कीजिए, आपकी मैपिंग प्रॉब्लम और मिरर प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पर बैक चलते हैं, आप फीचर देख पा रहे हैं कुछ और यहाँ पर यहाँ पर नहीं छेड़ना है क्योंकि बहुत सारी सेटिंग है यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं ऑफ करता हूँ, दोबारा ऑन करता हूँ।
यहाँ पर मेरी एलईडी टीवी में सेम टाइम हो चुका है। यदि आपकी सैमसंग की एलईडी टीवी में सेम टाइम नहीं होता है तो आप ऐसी स्थिति में ऑफ करके एलईडी टीवी को ऑन करें। आप देख पा रहे हैं अपनी स्क्रीन पर यहाँ पर कोई भी अब यहाँ पर मैपिंग नज़र नहीं आ रही है। तो इस एलईडी टीवी में मैंने यहाँ पर न्यू पैनल इंस्टॉल किया है और यहाँ पर ये छोटा कनेक्टर वाला जो एमआई का पैनल आता है वो मेरे पास वो अवेलेबल था तो मैंने वो लगाया है। और जैसे कि आपने पिछली वीडियो में देखा होगा, जिस वीडियो में मैंने यूएसबी जैक प्रॉब्लम को रिपेयर करके दिखाया है, उसी वही एलईडी टीवी है ये जो मैपिंग प्रॉब्लम आ रहा है, यानी जिसमें मैंने पैनल इंस्टॉल किया है। तो यहाँ पर मैंने उसके बीच में कन्वर्टर लगाया है और यहाँ पर यह एलईडी टीवी अब ओके हो चुका है। न्यू पैनल मैंने इंस्टॉल किया है। तो यहाँ पर मैं आपको पैनल दिखा देता हूँ, जो पुराने वाले जो ब्रोकन पैनल है जो मैंने इसमें से निकाला है, आप देख पा रहे हैं ये है वो इसकी स्केलर पीसीबी। और यहाँ पर इसका मैं मॉडल नंबर दिखाता हूँ। मॉडल नंबर आप देखिए स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं एक्स सी टू जो लास्ट में लिखा हुआ है ये इसका मॉडल नंबर है इस पैनल का। तो ये सैमसंग का पैनल इसमें था, तो यहाँ पर मैंने इसकी जगह एम आई का जो पैनल है वो मेरे पास जो अवेलेबल था वो छोटे कनेक्टर वाला वो मैंने इंस्टॉल किया है कन्वर्टर लगाकर। और उसके बाद मुझे मैपिंग प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा, Mirror Problem नहीं आई, लेकिन मैंने आपको Mirror Problem और मैपिंग प्रॉब्लम का दोनों का सॉल्यूशन बता दिया है। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको मेरे यह वीडियो समझ आया होगा।